बंदर एक अनोका और चंचल प्राड़ी है। बंदर एक शरार्ती और बहुत भुद्धिमान जानवर है। इनमें मनुष्य की तरह भावनाएं पाई जाती हैं। इसलिए ये नकल करने की कला में बहुत माहिर होते हैं। बंदर दुनिया मलगभग हर जगा पाई जाते हैं। बंदर कई प्रकार के पाई जाते हैं। लाल मोह वाले बंदर छोटे होते हैं। काले मूम बाले बंदर बड़े होते हैं। इनकी लंबी पूर्च होती हैं जिसे लंगूर कहते हैं। बंदर के अगले और उनके हाथों का भी काम कर सकते हैं यह जंगल में रहते हैं इन्हें एक पेड से दूसरे पेड पर कुणना पसंद होता है बंदर पेड पर रहता है बैफ फल खाता है बंदर के आहार में अक्रोट बेदी फल आदी शामिल होते हैं बंदर का पशंदी दफल केले हैं बंदर का केला खाना बहुत पशंद होता है मौका पाकर बर घरों से खाने पीने की चीज़ें उठा ले जाता है बंदर का चोटा बच्चा अपनी मा के पेट से जिपका रहता है मादा बंदर को बंदरिया कहते हैं बंदर खूब चलकून करता है मदारी बंदर को नचाता है बंदर बच्चे बंदर का खेल देखकर बहुत खुस होते हैं बंदर करता भी है बंदर एक पुर्दिवान जानवर है या एक चौपाया जानवर है जिसके चार पेर, दो आखें, दो कान और एक लंबी पूछ होती है बंदर बहुत ही फुर्दिवान जानवर है या पेर पर एक डाली से दो सी डाली में असानी से छलांग लगा शकता है हर साल चौदर दिसंबर को बिस्व बंदर दिवश मनाया जाता है अंत्रिक्ष में बेजा गया पहला बंदर जिसका नाम अलवर्ट सेकेंड था बंदरों का और मनुश्यों का डीने लगब अगंठाने विप्रतिशत समान होता है बंदर के 32 दाथ होते है बंदर एक अनोका और चंचल प्राली है बंदर एक शरारती और बहुत भुत्तिमान जानवर है इनमें मनुश्य की तरह भावनाएं पाई जाती है इसलिए ये नकल करने की कला में बहुत माहिर होते हैं बंदर दुनिया मलगभग हर जगा पाई जाते हैं बंदर कई प्रकार के पाई जाते हैं लाल मौवाले बंदर छोटे होते हैं काले मूम बाले बंदर बड़े होते हैं इनकी लंबी पूछ होती है जिसे लंगूर कहते हैं बंदर के अगले और उनके हाथों का भी काम कर सकते हैं यह जंगल में रहते हैं इन्हें एक पेड से दूसरे पेड पर कुनना पसंद होता है बंदर पेड पर रहता है बैफल खाता है बंदर के आहार में अकरोट बेडी फल आदी शामिल होते हैं बंदर का पशंदी दफल केले हैं बंदर का केला खाना बहुत पशंद होता है मौका पाकर बज़ घरों से खाने पीने की चीज़ें उठा ले जाता है बंदर का छोटा बच्चा अपनी मा के पेट से जिपका रहता है मादा बंदर को बंदरिया कहते है बंदर खूब चलकून करता है मदारी बंदर को नचाता है बंदर बच्चे बंदर का खेल देखकर बहुत कुस होते हैं बंदर करता भी है बंदर एक पुर्दिवान जानवर है या एक चौपाया जानवर है जिसके चार पेर, दो आखें, दो कान और एक लंबी पूछ होती है बंदर बहुत ही फुर्दिवान जानवर है या पेर पर एक डाली से दो सी डाली में असानी से छलांग लगा शकता है हर साल 14 दिसंबर को बिस्व बंदर दिवश मनाया जाता है अंत्रिक्ष में बेजा गया पहला बंदर जिसका नाम अलवर्ट सेकेंड था बंदरों का और मनुश्यों का डिने लगब अगंठान नवी प्रतिशत समान होता है बंदर के 32 दाथ होते हैं बंदर एक अनोका और चंचल प्रारी है बंदर एक शरार्ती और बहुत बुद्धिमान जानवर है इनमें मनुश्य की तरह भावनाएं पाई जाती हैं इसलिए ये नकल करने की कला में बहुत माहिर होते हैं बंदर दुनिया मलगभग हर जगा पाई जाते हैं बंदर कई प्रकार के पाई जाते हैं लाल मुव वाले बंदर छोटे होते हैं काले मुव बाले बंदर बड़े होते हैं इनकी लंबी पूछ होती है जिसे लंगूर कहते हैं बंदर के अगले और उनके हाथों का भी काम कर सकते हैं ये जंगल में रहते हैं इन्हें एक पेर से दूसरे पेर पर कुन नप पसंद होता है बंदर पेड़ पर रहता है बैफ फल खाता है बंदर के आहार में अक्रोंट बेड़ी फल आदी शामिल होते हैं बंदर का पशंदीदा फल केले हैं बंदर का केला खाना बहुत पशंद होता है मौका पाकर बैज घरों से खाने पीने की चीज़ें उठा ले जाता है बंदर का चोटा बच्चा अपनी मा के पेट से जिपका रहता है मादा बंदर को बंदरिया कहते है बंदर खूब चलकून करता है मदारी बंदर को नचाता है बंदर बच्चे बंदर का खेल देखकर बहुत खुस होते है बंदर काटता भी है बंदर एक फुर्तिवान जानवर है या एक चौपाया जानवर है जिसके चार पेर, दो आखें, दो कान और एक लंबी पूछ होती है बंदर बहुत ही फुर्तिला जानवर है या पेर पर एक डाली से दोसी डाली में असानी से छलांग लगा शकता है हर साल चौदर दिसंबर को बिस्व बंदर दिवश मनाया जाता है अंत्रिक्ष में बेजा गया पहला बंदर जिसका नाम अलवर्ट सेकेंड था बंदरों का और मनुश्यों का डीने लगब अगंठा नवे प्रतिशत समान होता है बंदर के बत्तिस दाथ होता है बंदर एक अनोका और चंचल प्राली है बंदर एक शरारती और बहुत भुत्तिमान जानवर है इन में मनुश्य की तरह भावनाएं पाई जाती हैं इसलिए ये नकल करने की कला में बहुत माहिर होते हैं बंदर दुनिया मलगभग हर जगा पाए जाते हैं बंदर कई प्रकार के पाए जाते हैं लाल मुह वाले बंदर छोटे होते हैं काले मूम बाले बंदर बड़े होते हैं इनकी लंबी पूछ होती है जिसे लंगूर कहते हैं बंदर के अगले और उनके हाथों का भी काम कर सकते हैं यह जंगल में रहते हैं इन्हें एक पेड से दूसरे पेड पर कुणना पसंद होता है बंदर पेड पर रहता है बैफ फल खाता है बंदर के आहार में अक्रोंट बेडी फल आदी शामिल होते हैं बंदर का पशंदी दफल केले हैं बंदर का केला खाना बहुत पशंद होता है मौका पाकर बर घरों से खाने पीनी की चीज़ें उठा ले जाता है बंदर का चोटा बच्चा अपनी मा के पेट से जिपका रहता है मादा बंदर को बंदरिया कहते हैं बंदर खूब चलकून करता है मदारी बंदर को नचाता है बंदर बच्चे बंदर का खेल देखकर बहुत कुस होते हैं बंदर करता भी है बंदर एक पुर्दिवान जानवर है या एक चौपाया जानवर है जिसके चार पेर, दो आखें, दो कान और एक लंबी पूच होती है बंदर बहुत ही फुर्दिवान जानवर है या पेर पर एक डाली से दो सी डाली में असानी से छलांग लगा शकता है हर साल चौदर दिसंबर को बिस्व बंदर दिवश मनाया जाता है अंत्रिक्ष में बेजा गया पहला बंदर जिसका नाम अलवर्ट सेकेंड था बंदरों का और मनुश्यों का डीने लगब अगंठाने विप्रतिशत समान होता है बंदर के 32 दाथ होते है